मेरे प्यारे देशवासियों आज विज्या दस्मी का पावन परव है आप सब को विज्या दस्मी की अनेक अनेक शुब कामना है मैं आज रेडियो के माध्यम से आप से कुछ मन की बाते बताना चाहता हूँ और मेरे मन में तो ऐसा है कि सिर्फ आज नहीं ये बात्चित का अपना क्रम आगे भी चलता रहे मैं कोशिश करूँगा हो से के तो महिने में दो बार या तो महिने में एक बार समय निकाल करके आप से बाते करूँ आगे चल करके मैंने ये भी मन में सोचा है कि जब भी बात करूँगा तो रविवार होगा और समय प्रातक ग्यारा बजे का होगा तो आपको भी सुईधा रहेगी और मुझे भी संतोस होगा कि मैं मेरे मन की बात आपके मन तक पहुँचाने में सफल हुआ हूँ आज जो विजयादस्मे का पर्व मनाते हैं ये विजयादस्मे का पर्व बुराईयों पर अच्छाईयों का विजय का पर्व है लेकिन एक सिमान गनेश वैंकरादरी मुंबई के सज्जन उन्होंने मुझे मेल भेजा और उन्होंने कहा कि विजयादस्मे में हम अपने भीतर की दस बुराईयों को खत्म करने का संकल्प करें, मैं उनके इस सुझाव के लिए उनका भारव्यक्त करता हूँ, हर कोई जुरूर सोचता होगा, अपने अपने भीतर की जितनी ज्यादा बुराईयों पर को पराजय करके विजय प्राप्त करें, लेकिन राष्टर के रूप म मुझे लगता है कि आउ विजय दस्मी के पावन पर्व पर हम सब गंदकी से मुक्ति का संकल्प करें, और गंदकी को खत्म करके विजय प्राप्त करना, विजय दस्मी के पर्व पर हम यह संकल्प कर सकते हैं, कल 2 अक्तुबर महत्मा गांधी की जन्म जैन्ति पर अभियान सवासो करोड देश वाशियों ने आरंब किया है मुझे विश्वास है कि आप सब इसको आगे बढ़ाएंगे मैंने कल एक बात कही थी स्वच भारत अभियान में कि मैं नव लोगों को निमंत्रित करूंगा और वे खुद सफाई करती हुई अपनी वीडियो को सोश आवान करना चाहते हैं उनको कीजिए बेवी सफाई करें आपके साथे मित्रों को कहिए बहुत उपर जाने की ज़रूत नहीं है वो और नव लोगों को कहे वो और नव लोगों को कहे दिरे धिरे पुरे देश में यह माहोल बन जाएगा मैं विश्वास करता हूँ इस काम क आप आगे बढ़ाएंगे अब जब महात्मा गांधी की बात करते हैं तो खादी की बहुत स्वाभाव ध्यान में आती है आपके परिवार में अनेक प्रकार के वस्त्र होंगे अनेक प्रकार के फैब्रीक्स होंगे अनेक कंपनियों के प्रोड़क्ट होंगे क्या उसमें ए एक चीज भले हैंकर्चिफ हो भले घर में नाने का तॉलिया हो भले हो सकता है बेडशीट हो तक्ये का कवर हो परदा हो कुछ तो भी हो अगर परिवार में हर प्रकार के फैबरिक का शौक है हर प्रकार के कपड़ों का शौक है तो एक यह भी तो होना चाहिए और यह मैं इसल करिए एक चीछ और इन दिनों तो दो अक्तुबर से लेगे करीब महीने भर खादी के बाजार में स्पेशल डिसकाउंट होता है उसका फाइदा भी उठा सकते हैं एक छोटी चीछ और आगरह पुर्वग इसको करिए आप देखिए गरीब के साथ आपका कैसा जुडाव आता है उस पर आपको कैसी सफलता बिद्धी है मैं जब कहता हूँ सवासो करोड देशवासी आप तक क्या हुआ है हमको लगता है कि सब कुछ सरकार करेगी और हम कहां रह गए हमने देखा है अगर आगे बढ़ना है तो सवासो करोड देशवासियों को करना पड़ेगा हमें कर्च में मार्श पहुंचने का सफल प्रयोक सफलता बुर्वक पारप कर दिया हमारी ताकत में कमी नहीं है सिरब हम अपनी शक्ति को भूल चुके हैं अपने आपको भूल चुके हैं हम जैसे निराशनित बन गए हैं नहीं मेरे प्यारे भाईयों बेहनों ऐसा नहीं हो सकत स्वामी विवेकानन अक्सर एक बात हमेशा बताया करते थे शायद ये बात उन्होंने कई बार लोगों को सुनाई होगी विवेकानन जी कहते थे कि एक बार एक शेरनी अपने दो छोटे छोटे बच्चों को लेकर के रास्ते से गुजर रही थी दूर से उसने भेड का लगा तेकि दूसरा बच्चा पिषड गया शेरनी भेड का सिकार करते हुए आगे बढ़ दे एक बच्चा भी चला गया लेकिर एक बच्चा पिछड गया जो बच्चा पिषड गया उसमें एक माता भेड ने उसको पाला पोसा बढ़ा किया और वो शेर भेड के बीचे ही ही बड़ा होने लगा उसकी बोल चाल आदते सारी भेड जैसी हो गई उसका हसना खेलना बैटना उठना सब भेड के साथ ही हो गया एक बार वो जो शेरने के साथ बच्चा सला गया था वह बड़ा हो गया था उसने एक बार इसको देखा कि यह क्या बात है यह तो शेर है और हम पर ही संकटा गया, तो इसके पास गया तो उसको कहना रगा, तु क्या कर रहा हो, तुम तो शेर हो, तो नहीं, जो से भैड़ सो, मैं तो पानी के पास ले गए हैं, और कुंए में पानी के अंदर उसका चहरा दिखाया, और खुद के चेहरे के साथ उको कहा है देखो हम दोनों का चेहरा एक है मैं भी शेहर हूँ तुम भी शेहर हो और जैसे ही उसके भीतर से आपसं मान जगा उसके अपनी पहचान हुई तो वो भी उस देश शेहर के तरह भीडों के बीच पला हुऑ शेहर भी दढ़ने लगा उसके भीतर का सत्व जग गया स्वामी वीवेकरन जी यही कहते थे मेरे देश भासियों सवा सो करोड देश भासियों के भीतर अपार शक्ती है अपार सामर्थ है इतना सामर्थ है हमें अपने आपको पहचानने की जरूरत है हमारी भीतर की ताकत को पहचानने की जरूरत है और फिर जैसा स्वामी विवकरंजी ने कहा था उस आत्म सम्मान को लेकर के अपनी सही पहचान को लेकर घम चल पड़ेंगे तो विजय होंगे और सफल होंगे और हमारा राष्ट भी विजय होगा, सफल होगा मुझे लगता है हमारे सवा सो करूर देशवासी भी सामरते वहान है, स्वक्तिवान है हम भी बहुत विश्वास के साथ कड़े हो सकते हैं उन दिनों मुझे इमेल के द्वारा, सोशल मेडिया के द्वारा, फेस्बुक के द्वारा, कई मित्र मुझे चिठी लिखते हैं एक गौतम पाल करके व्यक्ति ने, एक चिंता जताईए, उसने कहा है कि जो स्पेशली एबल चाइल होते हैं उन बालकों के लिए नगरपाली का हो, महानगरपाली का हो, पंचायत हो, उसमें कोई विशेश योजना होती रहनी चाहिए, उनका होशला बुलंद करना चाहिए मुझे उनका इस हुजाव अच्छा लगा, क्योंकि मेरा अपना अनुभव है, जब मैं गुजरात में मुख्यमंत्री था, तो 2011 में, एथेंस में, जो स्पेशल अलिम्पिक होता है, उसमें जब गुजरात के बच्चे गए, और विजय होकर गया है, तो मैंने उन सब बच् कि ये किसी परिवार में है, तो सिर्फ उनकी माबाप का दाई तो नहीं है, ये पुरे समाज का दाई तो है, परमात्मा ने सायद उस परिवार को पसंद किया है, लेकिन वो बालक तो सारे राष्ट की जिम्मवारी होता है, बाद में इस तना में इमोशनली टुच हो गया कि मैं गुजरात में स्पेशली एबल बच्चों के लिए अलग ऑलिम्पिक करता था, हजारों बालक आते तो उनके माबाप आते थे, मैं खुद जाता था, ऐसा एक विश्वास का वातराण प्यदा होता था, और इसलिए बगवतम पाल के इस तुजाव जो उन्होंने दिय है, इसके लिए मैं मुझे अच्छा लगा, और मरा मन कर गया, कि मैं मुझे ये सुजाव आया है, और मैं आपके साथ शेयर करूँ, एक कथा मुझे और भी ध्यान आती है, एक बार एक राहगीर रास्ता की किनारे पर बैठा था, और आते ही जाते सब को पूछ रहा था, मैं खड़ा हुआ, खड़ा होकर कि किसी को पूछने लगा, तो वो सजन खड़े होकर कि उसके पांस आये, उसने का देखो भाई, तुम को जहा जाना है ना, उसका रास्ता इस तरफ से जाता है, तो उस राहगेर ले उसको पूछा, भाईसात, आप इतनी देर से मेरे बगल में बैठे हो, मैं इतने लोगों को रास्ता पूछ रहा हूँ, कोई मुझे बताने रहा है, आपको पता था, तो आप क्यों नहीं बताते थे, बोले मुझे भरोसा नहीं था, कि तुम सचपोच में चलन करके जाना चाहते हो या नहीं चाहते हो, या ऐसे ही जानकर के लिए पूछते रहे तो, लेकिन जब तुम खड़े हो गए, तो मेरा मन कर गया है, हाँ, अब तो इस आदमी को जाना है, पक्का लगता है, तब जागर कि मुझे लगा है, कि मुझे आपको रास्ता दिखाना चाहिए, मेरे देश्वासियों, जब तक हम चलने का संकल्प नहीं कर देगी, और मुझे विश्वास है, कि सभा सो करूर देश्वासी जूरूर चलने के लिए सामर्थवान है, चलते रहेंगे, कुछ दिनों से मेरे पास जो अनेक शुजाव आते हैं, बड़े इंटरेस्टिंग शुजाव लोग बेजते हैं, मैं जानता हूँ कब कैसे कर है, मुझे कुछ लिगों ने कहा है, कि मुझे लगू इद्योग शुरू करते हैं, तो उसकी पंजेकरन जो प्रक्रिया है, वो आसान होनी चाहिए, मैं जुरूर सरकार में उसके लिए सूचना करूं का, कुछ लोगों ने मुझे लिग करके भेजा है, कि बच्चों को पां कुछ लोगों को भी कंपल सरी केल डेवलप्मेंट होना चाहिए, उनकी पढ़ाई के अंदर, कुसी ने मुझे लिखा है, कि हर सौ मीटर पर एक डस्ट भीन होना चाहिए, सफाई की विवस्ता करनी है, कुछ लोगों ने मुझे लिख करके भेजा है, कि पालिसीन की बैग पर प्रतिमन लगना चाहिए, धेर सारे सुझाओ मुझे लोग भेज रहे हैं, मैं आगे से भी आपको कहता हूँ, अगर आप मुझे कहीं पर भी कोई सत्य घटना भेजेंगे, जो सकारात बखो, जो मुझे भी प्रेणा दे, देशवाश्यों को प्रेणा दे, अगर ऐसी स सत्य घटना है, सबूत के साथ मुझे भेजोगे, तो मैं जुरूर जब मन की बात करूँगा, और जो चीज मेरे मन को छूग गई है, तो वो बातें मैं जरूर देशवाश्यों तक पहुचाऊंगा, ये सारा मेरा बातचित करने का इरादा एक ही है, आओ, हम सब मिल करके, अपने भारत माता की सेवा करें, हम देश को नई उचाईयों पढ़ने जाएं, हर कोई एक कदम चले हैं, अगर आप एक कदम चलते हैं, देश सवा सो करोड कदम आगे चला जाता है, और इसी काम के लिए, आज विजया दस्मी के पावन पर्वपर, अपने भीतर की सभी वि परास करके विजय होने के संकल्प़ के साथ, कुछ अच्छा करने के साथ, हम सब प्रारम करें, आज मेरी शुप शुरुआत हैं, जैसा जैसा मन में आता जाएगा, भवश में जुरूर आपसे बाते करता रहूँगा, आज जो बाते मेरे मन में आई, वो बाते मैंने आपक को कही हैं फिर जब मिलूँगा रविवार को मिलूँगा सुबह 11 वजे मिलूँगा लेकिन मुझे भी स्वास है कि हमारी यात्रा बनी रहेगी आपका प्यार बना रहेगा आप भी मेरी इस बात सुनने के बाद अगर मुझे कुछ कहना चाहते हैं जुरूर मेरे तक पहुंच जाओंगा, क्योंकि मेरा मरी देश की ताकत गरीब की जोपड़ी में हैं, मरी देश की ताकत माताओं बहनों नौजवानों में हैं, मरी देश की ताकत किसानों में हैं, मैं आपकी के भरोसे भारत आगे बढ़ेगा, ये भी इस्वास ब्यक्त्र करता हूँ, आप आपने समय निकाला, फिर एक बार, बहुत बहुत धन्यवाद. झाला, बहुत दिए तुल्णकारा इसकैं, बहुत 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 मैं झाला. झाल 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 झाल